हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हो, आज हम पॉलिटी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। Mainly one liner question discuss करेंगे। हंड्रेड प्लस ये क्वेश्चंस होंगे जो आपको आने वाले एग्जाम HPPSC Shimla के JVT commission, SI conductor, JYT post code नौ सौ पैंसठ, पंचायत ऑडिटर और वेरियस एग्जाम जो HPPSC Shimla द्वारा कंडक्ट किए जाने हैं, उन सभी एग्जाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप HPU B.Ed entrance की तैयारी भी कर रहे हो तो इसके लिए भी मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है, जिसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। जैसा कि आपको पता है, पिछले कल ही हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने एंट्रेंस बेस्ड कोर्सेज़ की ऑनलाइन फॉर्म फिल करने की जो डेट है वो जारी कर दी गई है और लास्ट जो लास्ट डेट है वो उनतीस उनतीस जू उनतीस अप्रैल 2023 है और शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है एंट्रेंस बेस्ड कोर्सेज़ का। बीएड का जो आपका एंट्रेंस होगा वो 15 जून 2023 को होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप बीएड एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए मैंने प्ले अलग से प्लेलिस्ट बनाई है, जिसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में बोला गया कि भारत के संविधान का निर्माण एक संविधान सभा द्वारा किया गया, जिसकी जो स्थापना थी वो कब हुई थी? जिसकी स्थापना जो थी वो कैबिनेट मिशन योजना उन्नीस सौ छियालीस के अंतर्गत की गई थी। अगला प्रश्न है, संविधान सभा के सदस्यों को प्रांतीय विधानसभा द्वारा निर्वाचित किया गया, ये आपने याद रखना याद रखना है। उसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारतीय संविधान सभा की जो प्रथम बैठक हुई थी वो कब हुई थी? वो 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई थी, ये आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, किसने संविधान सभा के अंतरिम अध्यक्ष के रूप में कार्य किया? तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो थे वो अस्थायी अध्यक्ष थे, ये आपने याद रखना है। 11 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा ने किसे अपना अस्थायी सभापति निर्वाचित किया था? तो वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो है, इस क्वेश्चन का सॉरी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो स्थायी सभापति जो थे वो कौन थे? वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। ये क्वेश्चन, ये आंसर यहाँ पे गलत दिया है। तो स्थायी जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रसाद थे। और अंतरिम अध्यक्ष जो थे, अस्थायी जो अध्यक्ष थे वो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। संविधान सभा की प्रारूप समिति का जो सभापति था वो कौन था? प्रारूप समिति का जो सभापति थे वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे, ये आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? तो वो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने किया था, ये भी आपने याद रखना है। अगले प्रश्न है, संविधान भारत के संविधान के निर्माण हेतु संविधान सभा में कितनी समितियों का गठन किया गया था? तो तेरह समितियों का गठन किया था, ये भी आपने याद रखना है। तो फ्रेंड्स, हम इन क्वेश्चंस को वन लाइनर क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, जो आपका क्विक रिवीजन होगा एक तरह का पॉलिटी का, तो आपने इन क्वेश्चन के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स जरूर बना लेने हैं।
अगले प्रश्न में चलते हैं, भारत के संविधान को कब पारित किया गया था? तो भारत के संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पारित किया गया था। भारतीय संविधान का जो निर्माता है, जनक है, वो किसे कहा जाता है? वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किसने संविधान सभा के संवैधानिक परामर्श परामर्शदाता के रूप में कार्य किया था? वो कौन थे? वो बी बी एन राव थे, ये भी आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान को कब लागू किया गया? तो भारत के संविधान को 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के इस समय कितनी अनुसूचियां हैं? तो बारह अनुसूचियां हैं, ये आपको पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, भारत के संविधान को सबसे अधिक किसने प्रभावित किया है? तो भारतीय शासन अधिनियम 1935 जो है, भारतीय शासन अधिनियम 1935 जो है उसने भारत के संविधान को सबसे अधिक प्रभावित किया है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, भारत के संविधान ने कौन सा लक्षण ब्रिटिश संविधान से ग्रहण किया है? तो संसदीय शासन व्यवस्था जो है, संसदीय शासन व्यवस्था जो है वो भारत के संविधान ने ब्रिटिश संविधान से ग्रहण किया है। अगला प्रश्न है, भारत संविधान निर्माताओं ने कौन सा लक्षण अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया है? वो कौन से हैं? कानून का शासन हो गया, कानून निर्माण की प्रक्रिया होगी, न्यायिक समीक्षा होगी। अगले प्रश्न पर चलते हैं, संविधान की आपातकालीन शक्तियों से संबंधित प्रावधानों को जर्मनी के वीएमर संविधान से ने प्रभावित किया, ये आपने याद रखना है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, भारत के राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत जो है वो स्टेट डायरेक्टिव पॉलिसी जो है वो को किस देश के संविधान से ग्रहण किया गया है? तो वो आयरलैंड गणराज्य के संविधान से लिया गया है, ये आपने याद रखना है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, भारत की संसदीय व्यवस्था किस देश की संसदीय व्यवस्था पर आधारित है? तो वो ब्रिटेन के, ब्रिटेन देश की संसदीय व्यवस्था पर आधारित है। अगला प्रश्न है, संविधान की प्रस्तावना भारत को एक प्रभुसत्ता संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य घोषित करती है, ये भी आपने याद रखना है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में बोला गया कि संविधान के किस संशोधन द्वारा संविधान में समाजवादी धर्मनिरपेक्ष तथा राष्ट्र की एकता व अखंडता शब्द जोड़े गए थे, तो वो बतालीसवां संशोधन हुआ था, उसमें ये जोड़े गए थे। अगला प्रश्न है, किस केस में सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय लिया कि प्रस्तावना संविधान का भाग है? तो केशवा केशवानंद भारती जो केस था उसमें सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया कि प्रस्तावना जो है वो संविधान का भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, किसे संविधान की आत्मा बताया गया है? तो प्रस्तावना को संविधान की आत्मा बताया गया है। तो इस समय भारत में कुल कितने राज्य हैं? आपको पता होगा अट्ठाईस राज्य हैं। ये पुराना एडिशन था इस बुक का, तो अट्ठाईस स्टेट्स प्रेजेंट में है और आठ यूटी जो हैं वो प्रेजेंट में भारत में है। अगले प्रश्न में चलते हैं, भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन कब किया गया? तो वो उन्नीस सौ छप्पन में किया गया था, ये भी आपने याद रखना है। अगले प्रश्न में चलते हैं, राज्य को भाषा के आधार पर गठित करने हेतु उन्नीस सौ अड़तालीस में गठित प्रथम आयोग का जो अध्यक्ष था वो कौन थे? वो जस्टिस एस के घर थे, एस एस के धर थे, ये भी आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, भारत भाषा के आधार पर सर्वप्रथम गठित हुए किए जाने वाला राज्य कौन सा था? तो भाषा के आधार पर जो गठित होने वाला जो राज्य था वो पहला राज्य कौन था? वो आंध्र प्रदेश था। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर् पुनर्गठन आयोग का जो अध्यक्ष था वो कौन था? वो फजल अली थे। अगला है राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन में ने समस्त देश को चौदह राज्य तथा छः संघीय क्षेत्रों में विभक्त किया गया था, ये भी आपने याद रखना है। कौन सा राज्य भारत का अट्ठाईसवां राज्य बना था? ये आपका झारखंड बना था। उनतीसवां जो था वो तेलंगाना बना था, लेकिन अभी जम्मू कश्मीर स्टेट को दो यूटी में विभाजित कर दिया गया है, तो अब भारत में अट्ठाईस राज्य और आठ जो हैं वो आपकी यूटी है। अगला प्रश्न है, मौलिक अधिकारों की मूल सूची में कौन सा मौलिक अधिकार सम्मिलित किया गया है? तो संपत्ति का अधिकार, संवैधानिक संरक्षण का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का जो अधिकार है, ये मूल सूची में इन मौलिक अधिकारों को सम्मिलित किया गया है, शामिल किया गया है। अगला प्रश्न है, संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से किस संशोधन द्वारा हटाया गया? तो वो चौतालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। अगला प्रश्न है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस मौलिक अधिकार को संविधान के हृदय तथा आत्मा की संज्ञा दी? तो वो संवैधानिक संरक्षण का अधिकार है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो है उसे डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने संविधान संविधान की, संविधान के हृदय और आत्मा की संज्ञा दी है। अगला प्रश्न है, भारत सरकार ने भारत रत्न तथा पद्मश्री की उपाधियां संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत प्रारंभ की? तो वो अनुच्छेद अठारह के अंतर्गत, ये भी आपने याद रखना है। भारत के नागरिकों के मौलिक कर्तव्य संविधान में कब जोड़े गए? तो वो उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़े गए थे, ये भी आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत जो है वो संविधान के भाग चार में दिए गए हैं, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पद के लिए एक के लिए उम्मीदवार के नाम का प्रस्ताव जो है वो निर्वाचन मंडल के पचास सदस्यों द्वारा किया जाता है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, इसमें बोला गया है कि राष्ट्रपति पद के लिए प्रत्याशी की आयु कम से कम कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो वह पैंतीस वर्ष होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, कौन सा राष्ट्रपति अपने पद पर दो कार्यकाल के लिए बना रहा? तो वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे, वो भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे स्वतंत्र भारत के, ये आपको पता होगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित झगड़ों का जो फैसला है वो कौन करता है? वो सुप्रीम कोर्ट करता है, सर्वोच्च न्यायालय करता है। अगला प्रश्न है, यदि राष्ट्रपति अपने कार्यकाल से पूर्व अपने पद से त्याग पत्र देना चाहता है तो उसे किसे किसे संबोधित करना होगा? तो वो उपराष्ट्रपति, वाइस प्रेसिडेंट को। अगले प्रश्न पे चलते हैं, राष्ट्रपति के पद के पद के लिए चुनाव लड़ने की जो अधिकतम आयु है वो कितनी है? वो कोई भी सीमा नहीं है, ये भी आपने याद रखना है। मृत्यु अथवा त्यागपत्र के कारण राष्ट्रपति पद रिक्त होने पर उपराष्ट्रपति के पद से संबंधित कार्यों को अधिक से अधिक छः मास महीने तक वो निभाता है, ये भी आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, यदि राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति दोनों ही उपलब्ध ना हो तो राष्ट्रपति के पद से संबंधित कार्य कर्तव्यों को जो कौन निभाता है? तो भारत का जो मुख्य न्यायाधीश होता है वो <coughs> राष्ट्रपति के पद से संबंधित कर्तव्यों को निभाता है। अगला है, यदि भारत के राष्ट्रपति का पद रिक्त होता है तो उसे छः महीने के भीतर भर देना चाहिए, ये आपको पता होगा। किसे भारत के राष्ट्रपति पद पर आसीन होने का गौरव प्राप्त है? तो न्यायाधीश एम हिदायतुल्ला जो है वो उन्हें भारत के राष्ट्रपति पद पर आसीन होने का भी गौरव प्राप्त है।
अगला प्रश्न है, कानूनी तौर पर युद्ध की घोषणा करने तथा शांति स्थापित करने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो वो राष्ट्रपति को है, प्रेसिडेंट को है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, भारत का राष्ट्रपति संसद में अधिक से अधिक एंग्लो इंडियन इंडियन सदस्यों को मनोनीत कर सकता है, तो वो दो सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। अगला प्रश्न है, राज्य राष्ट्रपति को राज्यसभा में कितने ऐसे व्यक्तियों को मनोनीत करने का अधिकार प्राप्त है जिन्हें कला, साहित्य तथा समाज सेवा इत्यादि के क्षेत्र में विशिष्टता प्रदान की है? तो ये आपको पता होगा, ये बारह सदस्यों को प्रेसिडेंट जो है वो नॉमिनेट कर सकता है और लोकसभा में दो। भारत अगला प्रश्न है, संविधान में कितने प्रकार की आपातकालीन स्थितियों की कल्पना की गई है? तो तीन प्रकार की। अगला है, अब तक राष्ट्रपति ने कितनी बार राष्ट्रीय संकट की घोषणा की है? तो तीन बार की है, ये आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, संसद द्वारा राष्ट्रीय संकट का अनुमोदन करने की जो समय सीमा है वो कितनी है? वो एक महीना है, ये भी आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, संसद की अनुमति से राष्ट्रपति संकट अधिक से अधिक अनिश्चित काल के लिए लागू रह सकता है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति वित्तीय संकट की घोषणा कर सकता है यदि भारत की वित्तीय व्यवस्था अथवा साख को खतरा। लेकिन भारत में अभी भी कभी भी फाइनेंस इमरजेंसी नहीं लगी है, वित्तीय आपातकाल नहीं लगा है। अगला प्रश्न है, अब तक राष्ट्रपति द्वारा कितनी बार वित्तीय संकट की घोषित किया गया है? तो कभी नहीं, अभी मैंने डिस्कस किया। अगला प्रश्न है, पद ग्रहण करने से पूर्व राष्ट्रपति को शपथ लेनी पड़ती है जो उसे भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा दिलाई जाती है। अगला प्रश्न है, संविधान ने किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग चलाया जा सकता है? तो अनुच्छेद इकसठ जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, किसी भी राज्य में राष्ट्रपति शासन की घोषणा तभी की जा सकती है यदि राष्ट्रपति राज्य के राज्यपाल द्वारा दी गई रिपोर्ट के आधार पर अथवा अन्यथा संतुष्ट हो हो जाए कि ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न होगी कि राज्य सरकार को संविधान के प्रावधानों के अनुसार चलाना संभव नहीं है। अगला प्रश्न है, भारतीय सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? तो वो राष्ट्रपति होता है, ये आपको पता होगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति ने सर्वप्रथम अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत संकटकालीन परिस्थिति की घोषणा की तो उन्नीस सौ इकहत्तर में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <coughs> राष्ट्रपति ने आंतरिक गड़बड़ी के आधार पर संकट की घोषणा सर्वप्रथम कब की थी? वो उन्नीस सौ पचहत्तर में की थी। अगला है, राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग प्रारंभ करने के लिए संसद के किसी भी सदन में कम से कम कितने सदस्यों द्वारा प्रस्ताव प्रस्तुत किया जाना चाहिए? तो कुल सदस्यों के पच्चीस प्रतिशत, ये आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, उपराष्ट्रपति किस संस्था का पदेन सभापति होता है? तो वो राज्यसभा का होता है। उपराष्ट्रपति के संबंध चुनाव से संबंधित झगड़े का जो झगड़े जो है वो कौन निपटाता है? वो सुप्रीम कोर्ट ही निभाता है। अगला है, जब उपराष्ट्रपति के पद से संबंधित कर्तव्यों को निभाता हो तो उसे राष्ट्रपति के पद से संबंधित वेतन और भत्ते मिलते हैं, ये आपने याद रखना है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि यदि उपराष्ट्रपति अपने पद से त्याग पत्र देना चाहता है तो उसे अपना त्याग पत्र किसे संबोधित करना होगा? तो वो प्रेसिडेंट को। अगला है, किस उपराष्ट्रपति ने राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव लड़ने के लिए अपने पद से त्याग पत्र दे दिया था? तो बीवी गिरी जो थे इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है, ये आपको पता होगा। मंत्रिपरिषद की बैठकों की जो अध्यक्षता है वो कौन करता है? वो प्रधानमंत्री करता है।
अगला है, कोई भी व्यक्ति संसद का सदस्य बने बिना अधिक से अधिक कितने समय तक मंत्रिपरिषद का सदस्य रह सकता है? तो वो छः महीने के लिए। अगले प्रश्न पे चलते हैं, यदि किसी मंत्री के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव पारित किया जाए तो समस्त मंत्रिपरिषद को त्याग पत्र देना पड़ता है। कौन सबसे अधिक अवधि के लिए प्रधानमंत्री बना रहा? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। अगला प्रश्न है, किस प्रधानमंत्री ने अपने कार्यकाल में कभी भी संसद का सामना नहीं किया? तो चौधरी चरण सिंह जो हैं। अगला है, भारत का प्रधानमंत्री नियुक्त होने के लिए कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? तो पच्चीस वर्ष होनी चाहिए, ये भी आपने याद रखना है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, किस प्रधानमंत्री ने लोकसभा में विश्वास मत खोने पर त्यागपत्र दे दिया था? तो बीपी सिंह जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, भारत की संसद में क्या सम्मिलित है? तो भारत की संसद में राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा जो है वो सम्मिलित है। अगला प्रश्न है, इस समय लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी है? तो पाँच सौ बावन है, पचास है। अगला है, लोकसभा में संघीय क्षेत्रों के कितने स्थान सुरक्षित किए गए हैं? तो बीस किए गए हैं, ये भी आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य लोकसभा में सबसे अधिक प्रतिनिधि भेजता है? तो उत्तर प्रदेश जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, बतालीसवें संशोधन द्वारा लोकसभा के कार्यकाल को पाँच वर्ष से बढ़ाकर छः वर्ष बना दिया गया था। अगला है, राष्ट्रीय संकट के समय संसद को लोकसभा के कार्यकाल में वृद्धि करने का अधिकार है। एक समय में ये वृद्धि अधिक से अधिक कितने समय के लिए की जा सकती है? तो वो एक <coughs> वर्ष के लिए की जा सकती है। अगला प्रश्न है, लोकसभा में शून्यकाल की अवधि अधिक से अधिक कितनी हो सकती है? तो अनिश्चित काल के लिए। अगला प्रश्न है, लोकसभा को उसकी निर्धारित पाँच वर्ष की अवधि से पूर्व भंग करने का अधिकार किसे है? तो वो राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री की सिफारिश पर है, ये भी आपने याद रखना है। अगला है, राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुला सकता है यदि एक सदन द्वारा पारित विधेयक दूसरा सदन अस्वीकार कर देता है। अगले प्रश्न में चलते हैं, संसद में दोनों सदनों की जो संयुक्त बैठक की अध्यक्षता है वो कौन करता है? वो लोकसभा का स्पीकर करता है। तो लोकसभा का स्पीकर प्रेजेंट में कौन है? ओम बिरला है। अगला प्रश्न है, लोकसभा द्वारा धन की अग्रिम स्वीकृति किस कार्य के लिए की जाती है? तो बजट सत्र प्रस्तुत किए जाने तथा उसके पारित जाने के मध्य होने वाले खर्च के लिए। अगला प्रश्न है, संसद के उच्च सदन राज्यसभा के अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? तो दो सौ पचास हैं और इनका कार्यकाल होता है छः वर्ष का। अगला प्रश्न है, राज्यसभा में सबसे अधिक प्रतिनिधि कौन राज्य भेजता है? तो उत्तर प्रदेश भेजता है। राज्यसभा के सदस्य कितने समय के लिए चुने जाते हैं? तो छः साल के लिए। राज्यसभा एक स्थायी सदन है, परंतु इसके एक तिहाई सदस्य हर दो वर्ष के बाद अवकाश प्राप्त कर लेते हैं। <clears throat> संसद के दो सत्रों के बीच अधिक से अधिक कितना अंतर होना चाहिए? तो वो छः महीने का अंतर होना चाहिए, ये आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, इसमें बोला गया कि एक वित्त विधेयक जो है, एक वित्त विधेयक केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है, ये आपने याद रखना है। संसद के सदस्यों की अयोग्यता से संबंधित झगड़ों का झगड़ों का जो निपटारा है वो राष्ट्रपति द्वारा चुनाव आयोग परामर्श से होता है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, संसद के सदस्यों को किस मामले में कानूनी कार्रवाई से मुक्त रखा गया है? तो संसद अथवा उसकी समितियों में कही गई किसी बात के लिए।
अगला प्रश्न है, यही निर्णय कौन करता है कि क्या कोई विधेयक वित्तीय विधेयक है या नहीं, तो वो लोकसभा का अध्यक्ष। अगला है कि इस संस्था की अध्यक्षता एक ऐसा व्यक्ति करता है जो संसद का सदस्य नहीं है, तो वो राज्यसभा है, ये आपको पता होगा। अगला प्रश्न है, संसद के दोनों सदनों में मनोनीत सदस्यों की संख्या अधिक से अधिक कितनी हो सकती है, तो वो चौदह हो सकती है। संसद के दोनों सदनों में किसी विधेयक पर मतभेद होने पर उन्हें दूर करने के लिए दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई जाती है, जहां निर्णय बहुमत से लिया जाता है। यदि मतदान में मत एक समान हो तो निर्णय कैसे किया जा सकता है, तो स्पीकर अपने विशेष मत का प्रयोग कर सकता है, ये आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, संसद तथा राज्य विधानसभाएं अपने किसी सदस्य की सीट को रिक्त घोषित कर सकते हैं यदि वे बिना अनुमति के सदन से साठ दिन के भीतर अनुपस्थित रहता है। अगला प्रश्न है, यदि लोकसभा के स्पीकर तथा उप स्पीकर दोनों ही उपलब्ध ना हो तो लोकसभा की अध्यक्षता कौन करता है, तो स्पीकर द्वारा घोषित सूची का जो सदस्य होता है वो लोकसभा की अध्यक्षता करता है। अगला प्रश्न है, अस्थायी स्पीकर का मुख्य कार्य जो है वो सदस्यों को शपथ दिलाता है, जब तक नया स्पीकर नहीं चुन लिया जाता उस पद पर बना रहता है। अगला प्रश्न है, कौन सी लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष से अधिक था, तो वो पांचवी लोकसभा थी जिसका जो कार्यकाल था वो पाँच वर्ष से अधिक था, ये आपने याद रखना है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, संसद के किसी भी सदन में बैठक के लिए कम से कम कितने सदस्यों का उपस्थित होना आवश्यक है, तो एक बटा दस। अगला है, कौन सा विधेयक संसद में राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से प्रस्तुत किया जा सकता है, तो वो वित्तीय विधेयक हो गया। कौन लोकसभा का प्रथम स्पीकर था, तो जो जीवी मामलकर जो थे वो लोकसभा के प्रथम स्पीकर थे। अगला है, लोकसभा के स्थगन की शक्ति किसके पास है, तो वो राष्ट्रपति के पास है। उत्तर प्रदेश के बाद कौन सा राज्य लोकसभा में सबसे अधिक सदस्य भेजता है, तो वो महाराष्ट्र है। किस जनगणना के आधार पर राज्यों को इसमें संसद में सीटें दी गई हैं, तो उन्नीस सौ इकहत्तर। अगला है, कौन लोकसभा का सर्वप्रथम प्रमाणित विरोधी दल का नेता था, तो वो वाई बी चौहान थे। अगला है, जब किसी विधेयक पर संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक होती है तो साधारण बहुमत से लिया जाता है। अगला है, संसद की किस समिति के सदस्यों की संख्या जो है वो सबसे अधिक है, तो वो प्राकलन समिति है, ये आपको पता होगा। इस वीडियो को लास्ट क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश जो हैं वो राष्ट्रपति द्वारा भारत के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से नियुक्त किए जाते हैं, ये आपने याद रखना है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने पॉलिटी के वन लाइनर क्वेश्चन डिस्कस किए, हंड्रेड प्लस क्वेश्चन हमने ये डिस्कस किए जो आपको आने वाले एग्जाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दे और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, अगर आप अपनी तरफ से कोई भी सुजेशन देना चाहते हो, अगर किसी क्वेश्चन का मैंने आंसर भी गलत बता दिया है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। जैसा कि आपको पता है, पिछले कल ही हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने एंट्रेंस बेस्ड कोर्स का जो शेड्यूल है वो जारी कर दिया गया है। अगर आप किसी भी एंट्रेंस बेस्ड की तैयारी कर रहे हो तो इसका जो मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाई है कि आप कब तक अप्लाई कर सकते हो, उनतीस अप्रैल तक अप्लाई कर सकते हो। शेड्यूल भी मैंने वीडियो में बता दिया है कि कौन सा एंट्रेंस भी होगा, जो किस डेट को होगा। तो बीएड का जो आपका मोस्ट अवेटेड एंट्रेंस है वो पंद्रह जून को होगा। इसके लिए मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो थैंक यू फ्रेंड्स।